हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि जानते हैं कि MCD PRT का जो एग्ज़ाम हुआ है, स्टार्टिंग से ही विवादों में रहा है। लास्ट टाइम कैंसिल हो गया था। जैसा कि आप जानते हैं कि एक बहुत बड़े लेवल पर धांधली हुई थी और अब की बार भी काफ़ी कुछ अनएक्सपेक्टेड देखा जा रहा है, जिससे जो कैंडिडेट्स हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं। तो इसके रिगार्डिंग जो कैंडिडेट्स फेल हो गए थे, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था, तो वो अपनी आवाज़ के लिए, अपनी आवाज़ उठाने के लिए केजरीवाल जी से मिले थे। इसके बाद जल्द ही पंद्रह तारीख को, मतलब कल जो सुनने में आ रहा है, पंद्रह फरवरी को सीएम हाउस के बाहर धरना देने वाले हैं। अभी देखते हैं कि क्या रिजल्ट आने वाला है, लेकिन परीक्षा विवादों में घिर चुकी है। इसके बाद आप देख पा रहे होंगे, आपने सुना होगा कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो आज मीटिंग करने वाले हैं। तो साथियों, बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी बन चुकी है। तो इस तरह के जो एग्जाम है उन्हें देखकर मुझे एक चीज याद आती है, एक बात याद आती है। एक दिन मुझे एक कैंडिडेट एक बात बता रहा था कि आजकल जो एग्जाम होता है उसके काफी चरण हो गए हैं। सबसे पहले तो आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म कितने टाइम बाद निकले कुछ पता नहीं। इसके बाद फिर आप फॉर्म निकल गए, फॉर्म भरे, फिर एग्जाम की वेट करेंगे, एग्जाम देंगे, फिर एग्जाम एक दो बार कैंसिल होगा, आप कोर्ट में जाएंगे, इसके बाद क्या होगा, प्री होगा, मेंस होगा। ये सारी चीजें होने के बाद फिर आप रिजल्ट के लिए धरना देंगे, फिर आप केस लड़ेंगे, मतलब फिर धरना दिया जाएगा, लाठी चार्ज होगा। तो बाद में क्या बोलते हैं कि बचेगा युवा तो लगेगा युवा। तो वो वो सारी चीजें देखने को मिल रही हैं। एक रिजल्ट नहीं, एग्जाम नहीं, एक महाभारत बन चुकी है। हालांकि कल Dsssb का जवाब आया था, जो नॉर्मलाइजेशन हुआ था उसके बारे में Dsssb ने जवाब दिया था कि जो नॉर्मलाइजेशन है बहुत अच्छे से किया हमने, हमारी तरफ से कुछ ऐसा गलत नहीं है, नॉर्मलाइजेशन हमने बहुत अच्छे लेवल से किया है। और जो ये सारी चीजें ये बेसलेस है, मतलब इनका कोई आधार नहीं है जो कैंडिडेट्स कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें देखकर उन कैंडिडेट्स के मन में कहीं ना कहीं दुख जरूर हुआ है जो 115 नंबर लेने के बाद भी उस कंपटीशन से बाहर हैं, जहां पहले बच्चों के 115-20 नंबर टॉपर्स के थे, लेकिन नॉर्मलाइजेशन एक ऐसा हुआ कि अब बच्चों के नंबर 150 तक हो गए। तो ये चीजें कहीं ना कहीं बहुत गलत हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि मेथड अच्छा नहीं है, मेथड अच्छा होगा, लेकिन कैंडिडेट्स के साथ कहीं ना कहीं गलत जरूर हुआ है। और मैं ये भी कह रहा हूं कि उन कैंडिडेट्स के पीछे कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जो कंपटीशन से बाहर थे, लेकिन वो भी पीछे आ रहे हैं। तो ये सारी चीजें किसने क्रिएट करी हैं? Dsssb ने। तो साथियों, एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। हालांकि आज जो पास वाले कैंडिडेट्स हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं। कल जो फेल कैंडिडेट्स हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ, जो नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ है, या जो मेरिट में तो आ गए हैं, कट ऑफ में तो आ गए, लेकिन उनको पता है कि मेरिट और ऊपर जाएगी। 120 नंबर तक जिनके नंबर है जनरल में, वो कैंडिडेट्स भी धरना देने आ रहे हैं। तो साथियों, देखते हैं क्या होता है, लेकिन एग्जाम बहुत बड़ी महाभारत ये बन चुका है। तो साथियों, उम्मीद यही है, बस यही दुआ करते हैं कि सारी चीज़ें अच्छी हों। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सारी चीज़ें आप शांतिपूर्ण ढंग से करें, कुछ गलत ना करें। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।